बहुत सारे बच्चे में आपने देखा होगा ये नेक के पोर्शन में या सर्वाइकल पार्ट में दांत के ब्लैक ब्लैक स्पॉट या ब्लैक रिंग जैसा स्ट्रक्चर या डिपॉजिट देखने को मिलता है। आप उसको स्केलिंग करा दिया आपने या आपने उसका क्लीनिंग कराया, डिस्पाइट वो बार बार आ रहा है। अब ये क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है, चलिए देखते हैं। अगर ये ऐसा रिंग बन रहा है, इसका मतलब आपके मुंह, बच्चे के मुंह के अंदर chromogenic bacteria ऑलरेडी प्रेजेंट हैं। अब वो एक्टिनोमाइसिस हो सकते हैं या प्रेवोटेला के ग्रुप के मेंबर्स हो सकते हैं। वो फूड पे ऊपर जब भी काम करते हैं तो Hydrogen sulphide मान लो उन्होंने प्रोड्यूस किया, अब ये iron से कंबाइन करेगा। iron का सोर्स हो सकता है gingiva से या बॉडी टिश्यूज से या saliva से, या इसके अलावा बच्चे में एक्सटर्नल सोर्स से iron के हम लोग एक्स्ट्रा डोज अगर ले रहे हैं तो फिर वो iron से कंबाइन करके ferricsulphide बनाता है, जो बेसिकली ब्लैक कलर का प्रेसिपिटेट है। वो प्रेसिपिटेट जाके दांत के इस रीजन में, वो मिल्क tooth हो तो या permanentteeth हो तो वहाँ जाके डिपॉजिट हो जाएगा। प्रिवेलेंस दो से बीस परसेंट तक के पॉपुलेशन में, यंग पॉपुलेशन में आपको देखने को मिलेगा, राइट। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज आप प्रोफेशनल स्केलिंग कराएं या प्रोफेशनल tooth क्लीनिंग जिसको कहते हैं, प्रॉपर ब्रशिंग होनी चाहिए, या आप airpolishing करा सकते हो, या थर्ड इज कि आप इसमें प्यूमिस बेस्ड पॉलिशिंग एजेंट से पॉलिश करा दो, राइट। ये चीज़ें करने से इसको हम लोग ठीक कर सकते हैं। बट एक सिनेरियो आता है, ये अगर बार बार रिपीट हो रहा है, तीस से पैंतालीस दिन के इंटरवल पे ये बार बार आ जा रहा है, तो क्या करें? तो इन that case आपको पूरे मुंह के अंदर जो microflora का एनवायरनमेंट है उसको चेंज करने की ज़रूरत है। आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, वो प्रीबायोटिक या probiotics की डोज आपको देंगे, राइट, जिससे कि पूरा पैटर्न चेंज हो जाएगा। प्रिवेंटिव मेजर के तौर पे अगर बच्चे, बच्चा iron का कुछ डोज ले रहा है तो वो सरप्लस ना हो। इसके अलावा कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो इंश्योर करें कि वो बहुत ज़्यादा iron या एक्स्ट्रा iron ना ले, क्योंकि हो सकता है वो नियर बाई फ्यूचर में फिर बच्चे में ये टेंडेंसी देखने को मिलेगी। सो, ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको देखने के बाद या इनको फॉलो करने के बाद इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। Thank you.